ओम श्यंति स्वयम भगवान आए हैं हमें कर्मातीत बनाने हमें संपुरून बनाने इसलिए हमें इस जीवन में अपने से अच्छी महनत करनी है क्योंकि समय की हमारी महनत जनम जनम की महनत से मुख्ट कर देगी ये महनत वैसी महनत नहीं ये महनत केवल साधनाओं की महनत है ये महनत मन बुद्धी को एकाग्र करने की महनत है ये महनत थोड़ा सा समय निकाल कर योग अभ्यास करने की महनत है एक महनत वो होती है जिसके लिए बाबा मना करते हैं कि अपने व्यार्षन कल्पों से लड़ना अपने मनोविकारों से द्वंद करते रहना, ये युद्ध ठकाने वाले हैं। लेकिन ये महनत जो हमारी साधनाओ की महनत है, हमें ठकाती नहीं बलकि हमें बहुत सुख देती है। तो हम कर्माती तवस्था को प्राप्त करें। और इसकी अभी से practice करें, कि हम कर्मों के प्रभाव से मुक्त रहें, अर्थात कर्म तो हम करते हैं, लेकिन उसका जो effect होता है, जिसको बाबा कर्म consciousness कहते हैं, उससे जड़ा बाहर चलें, कर्म मैं जीवन हो जाए, ऐसा ना हो, और फिर कर्म का जो परिणाम हमें मिलता है, उसके भी effect से हम परे हो जाएं, कर्मों का effect मनुस के उपर बहुत आता है, कर्मों में सफलता मिली, तो हम बहुत प्रसंद, न मिली, तो हम उदास, हमें विजय हुई, तो हम हर्ष के मारे फूले नहीं समाते, और हार हो गई, तो हम निराशा के अंदकार में डूब जाते हैं, लाब हो गया, तो वहाँ वहाँ बाबा, और हानी हो गई, तो बाबा आपने ये क्या कर दिया, ऐसा नहीं, हम दोनों को स्विकार करें, और दोनों को प्रभू परपन कर दिया करें, तो हमें खुब प्रेक्टिस करनी है, योग-युक्तो कर विकर्मों को नस्थ करने की, चोकि करमाती तवस्था, विकर्माती तवस्था भी है, जब हम विकर्मों से परे उठ जाते हैं, जब हम कोई विकर्म भी नहीं करते, और पास्थ के विकर्मों को दगद भी कर देते हैं, इसलिए बहुत अच्छी मेहनत करनी है योग-युक्त रहने की, ताकि जनम-जनम के हमारे विकर्म नस्थ हो जाएं, योहीं तो हम कर्मातीत नहीं हो जाएंगे, कर्मों का बोज, विकर्मों का बोज, बहुत जादा है हर आत्मा पर, उसी के कारण जीवन में हनेक समस्याएं आ यह सब उसी के कारण हो रहा है, जितना जितना हम योग अभ्यास करेंगे, हमारे यह विकर्म नस्थ होते जाएंगे, लाइन के लियर होती जाएगी, हमें ऐसा लगेगा, सिर्भी हमारा हलका हो गया, उस पर होने वाला बोज, उस पर उभरने वाली टेंशन, बहुत समाप् हो गई हलकी हो गई, साथ साथ हम ये भी ध्यान देंगे, कि हम से कोई विकर्म न हो, विकर्म पड़े सुक्सम है, किसी की स्थिती को डिस्टर्ब कर देना, किसी की निन्दा चुगली करना, किसी को परेशान करना, मुक से कटू वचन बोलना, चोरी करना, जोट बोलना, दं यदि हमें हमसे सुख्समी खर्म होते रहेंगे तो हम योग-युक्त जीवन कभी नहीं बना सकेंगे तो आईए संकल्ब करें मुझे अपने सभी खजानों को सफल करना है एक-एक सेकिंड सफल करना है एक-एक स्वान सफल करना है एक-एक संकल्ब सफल करना है क्योंकि यही तीनों कि फिमनुस को सबसे महान बनाने वाले या सबसे नीचे ले जाने वाले हैं हम इन तीनों पर विशेश ध्यान देंगे तो आईए आज द्रट संकल्प करें हम अपके योग-युक्त होने के पुर्शार्थ की स्पीर्ड को और तेज करेंगे समय समी पाता जा रहा है योग-युक्त रहने से ही ये इस्थिती बनेगी तो आज फ्रील करेंगे मैं आत्मा अपने को आत्मा देखेंगे उड़कर जाती हूँ परमधाम में बाबा के पास बाबा को टच करती हूँ फिर बापिस नीचे अपने देहे में प्रवेश कर लेती हूँ फिर परमधाम जाती हूँ, बाबा को टच करती हूँ, और फिर वापिस आती हूँ, बहे में प्रवेश कर लेती हूँ, ओम स्यंति